हेलो स्टूडेंट्स, तो again I welcome you to my YouTube channel C Romil Jain. और बच्चों आज वाले वीडियो के अंदर हम लोग बुक नंबर थ्री से स्टार्ट करेंगे और जो पहला चैप्टर हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं starting with the very important chapter that is chapter number five है बुक नंबर थ्री का। चैप्टर नंबर फाइव है बुक नंबर थ्री का। बुक नंबर थ्री मतलब analysisoffinancialstatement, ठीक है ना। और चैप्टर का नाम है Cash Flow Statement। मेरी बात फिर से ध्यान देना, आज वाले वीडियो के अंदर हम लोग जो टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों, वे starting with the chapter number five of book number three और टॉपिक का नाम है Cash Flow Statement, ठीक है ना। अब क्या कंसेप्ट है कैश फ्लो का, पहले मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा फिर पूरी नोटिंग कराऊंगा, तो आप पहले ध्यान से समझना क्या कंसेप्ट है, ठीक है ना। देखो बच्चों, जैसे हम लोग बात करते हैं, नेम बता रहा है Cash Flow Statement, मतलब एक ऐसा स्टेटमेंट, एक ऐसा स्टेटमेंट जो क्या बताता है कैश का फ्लो। Cash Flow Statement का मतलब क्या होता है, एक ऐसा स्टेटमेंट जो बताता है कैश का कितना फ्लो है, ठीक है ना। देखो आप एक चीज समझना, बेसिकली क्या होता है, जब मैं बात करता हूं कैश की, तो कैश को आप लोगों को सबको पता होता है it is the most liquid asset. Liquid मतलब पानी की तरह बहने वाला असेट है। और इसको पता है हम लोग क्या बोलते हैं, सबसे सेंसिटिव है। सेंसिटिव मतलब कैश के ऊपर सब कुछ डिपेंडेंट होता है। कंपनी के अंदर सबसे ज्यादा जो गबन होते हैं वो होते भी कैश के हैं। तो Cash Flow Statement का मतलब क्या होता है, एक ऐसा स्टेटमेंट जो कैश का फ्लो बताता है वो Cash Flow Statement होता है। अब अगर मैं
एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की बात करूं या हायर स्टडीज के पॉइंट ऑफ व्यू बात करूं तो
this chapter is very very important chapter, मतलब इस चैप्टर को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। सिर्फ आपके ट्वेल्थ बोर्ड में तो है ही से इंपॉर्टेंट, बोर्ड के अंदर तो आपका एक फिक्स सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा एक बोर्ड एग्जाम में, प्लस आपके जो एमसीक्यू उसमें कम से कम आपको दो से तीन नंबर का इस चैप्टर में से मिलेगा। और आप जो प्रैक्टिकल दोगे ना एक्सटर्नल, उसमें भी आपको Cash Flow Statement रहने वाला है। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इवन आपकी हायर स्टडीज के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। मैं आपको कोशिश करूंगा वन बाय वन वीडियो के अंदर बहुत सिस्टमेटिक वे में धीरे धीरे कैश फ्लो अच्छे से समझाता हुआ चलूं। आपको क्या करना है, सिर्फ अच्छे से मेरी वीडियो फॉलो करनी है, चैनल को लाइक कर देना है और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना है, ठीक है ना। तो क्या होता है बच्चों, अगर मैं Cash Flow Statement की बात करता हूं तो बेसिकली एक ऐसा स्टेटमेंट हो जो कैश का फ्लो बताता है। अब मैं बात करता हूं what is meaning of word flow, तो ध्यान रखना फ्लो दो तरह का होता है, फ्लो कैन बी इनफ्लो और इट कैन बी आउटफ्लो। मेरी बात वापस ध्यान रखना, इनफ्लो का मतलब होता है पैसे का आना और आउटफ्लो का मतलब होता है पैसे का जाना।
तो Cash Flow Statement क्या होता है? बेसिकली एक ऐसा स्टेटमेंट होता है जो बताता है इनफ्लो और आउटफ्लो कैश का कैसे होगा। मेरी बात फिर समझना, एक कंपनी के अंदर कैश का जितना भी इनफ्लो और आउटफ्लो होता है पूरे साल भर में, वो सिर्फ कैश का, मेरी बात फिर समझना, एक कंपनी के अंदर कैश का जितना भी इनफ्लो और आउटफ्लो होता है साल भर में, वो बताता है Cash Flow Statement. अब Cash Flow Statement बनता कैसे है, तो ये ध्यान रखना बच्चों, Cash Flow Statement हमेशा ध्यान रखना is prepared as per accounting standard number 3। आप लोगों ने 11th class के अंदर एक चैप्टर पढ़ा थ्योरेटिकली जिसका नाम था अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। अभी इंडिया के अंदर 32 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, उसमें चैप्टर नंबर 3 तुम सिर्फ ए एस थ्री के नाम से ध्यान रखना। Cash Flow Statement is prepared as per accounting standard number 3। Cash Flow Statement क्या बताता है? एक ऐसा स्टेटमेंट जो कैश का फ्लो बताता है। What is meaning of word cash? Cash का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज which is the most liquid. तो कैश का मतलब सिंपल हम लोग क्या बोलते हैं? Cash and cash equivalent. बच्चों कैश का मतलब क्या होता है? Cash and cash equivalent. तो Cash Flow Statement का मतलब होता है एक ऐसा स्टेटमेंट जो कैश का फ्लो बताता है। फ्लो मतलब इनफ्लो और outflow. What is meaning of word cash? Cash का मतलब होगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, जो कैश और कैश के बराबर है। जैसे आप एक चीज समझना, मैंने पैसा बैंक में जमा कराया, एक तो मेरे हाथ में हार्ड कैश पड़ा हुआ है, और एक होता है मैंने पैसा बैंक में जमा कराया, तो बैंक में मेरा पैसा कैश तो नहीं है but it is cash equivalent. तो कैश नहीं है बट बैंक में मेरा पैसा बिल्कुल कैश की तरह है, तो कैश के बराबर है। तो ध्यान रखना, Cash Flow Statement मतलब ऐसा स्टेटमेंट जो कैश का फ्लो मतलब इनफ्लो और आउटफ्लो, और कैश मतलब क्या होता है? Cash and cash equivalent. Cash Flow Statement बनता कैसे? तो it is prepared as per the guidance of accounting standard number 3। किसके हिसाब से बनेगा बच्चों? ए एस थ्री के हिसाब से, ठीक है। तो एक बार हम पहले नोटिंग करते हैं, फिर मैं आपको वन बाय वन समझाता हुआ चलता हूं, ठीक है ना। तो स्टार्ट करो, एक बार आप लिखो चैप्टर नंबर 5 Cash Flow Statement, ठीक है ना। Cash Flow Statement का शॉर्ट फॉर्म है CFS। CFS is a statement showing inflow and outflow of cash and cash equivalent. जो कैश नहीं है बट कैश के बराबर है, मैं आगे समझा रहा हूं क्या होता है during the period. Transaction that increase cash, कोई भी ऐसा ट्रांजेक्शन जो कैश को बढ़ाता है, जहां पे कैश मेरे पास आता है, आर कैश इनफ्लो, वो कैश इनफ्लो है। Whereas all transaction that decrease cash are cash outflow, जबकि वो सारे ट्रांजेक्शन जो कैश को कम करेंगे वो क्या है बच्चों? कैश का आउटफ्लो। तो Cash Flow Statement क्या होता है? एक ऐसा स्टेटमेंट जो इनफ्लो और आउटफ्लो बताता है कैश और कैश इक्विवेलेंट का। वो ट्रांजेक्शन जो कैश को बढ़ाते हैं वो कैश के इनफ्लो है, वेयर वो ट्रांजेक्शन जो कैश को घटाते हैं वो कैश का आउटफ्लो है। Cash Flow Statement is prepared as per the rules prescribed under AS3, accounting standard number 3.
अब अगर मैं बात करता हूं बच्चों, इसमें एक टर्म मैंने बताया कैश का मतलब मैंने आपको बताया कैश इक्विवेलेंट। अब तुम एक चीज समझना, कैश इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है। कैश इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है? Any asset that is equal to cash, जो कैश के बराबर है। जैसे एग्जांपल समझना, फॉर एग्जांपल बैंक में डिपॉजिट किया मैंने, अब बैंक डिपॉजिट क्या है? कैश नहीं है, but it is as equivalent as cash. अच्छा, इसके अलावा और ऐसा समझो, वो सारी सिक्योरिटी, वो सारी सिक्योरिटी जिसके अंदर मैंने पैसा इन्वेस्ट किया और उनका मैच्योरिटी पीरियड मैक्सिमम थ्री मंथ्स का है। मेरी बात फिर से सुनना, वो सारी सिक्योरिटी जिनके अंदर मैंने पैसा इन्वेस्ट किया और मैच्योरिटी पीरियड मैक्सिमम थ्री मंथ्स का है, मतलब कैश इक्विवेलेंट मतलब क्या होता है? It is as equal to cash, जिसमें एक बैंक में पैसा जमा कराया वो कैश इक्विवेलेंट है, या वो सारी सिक्योरिटी जिनका मैच्योरिटी पीरियड मैक्सिमम थ्री मंथ्स का हो गया है, नाइंटी डेज का हो गया, वो भी कैश इक्विवेलेंट है, मतलब वो कैश के बराबर ही मानी जाएगी। क्या, क्यों हम ये कैश इक्विवेलेंट बोल रहे हैं, अभी आगे तुमको समझ में आ जाएगा। अभी तुम सिर्फ इतना ध्यान रखना, कैश इक्विवेलेंट मतलब all the security that are having maturity period of maximum ninety days. ठीक है, तो देखना एक बार आप, cash equivalent means all those asset which are equal to cash, जो कैश के बराबर है, that is cash in hand, bank balance, marketable security. Marketable मतलब वही होती है सिक्योरिटी जिनका मैच्योरिटी तीन महीने तक है, करंट इन्वेस्टमेंट एटसेट्रा। अब क्या होता है बच्चों, जब हम लोग बात करते हैं Cash Flow Statement की, ये marketable security, current investment, cash equivalent है। अब Cash Flow Statement को अकाउंट्स में जब हम लोग बनाना सीखेंगे तो ये ध्यान रखना, Cash Flow Statement बच्चों दो मेथड से बन सकता है। एक तो होता है मेथड जिसको मैं कहता हूं डायरेक्ट मेथड, और सेकंड मेथड होता है जिसको मैं कहता हूं इनडायरेक्ट मेथड। मेरी बात फिर से ध्यान देना, Cash Flow Statement बच्चों दो मेथड से बनता है, एक तो होता है डायरेक्ट मेथड और सेकंड होता है इनडायरेक्ट मेथड। मैंने अभी आपको बताया Cash Flow Statement का मतलब क्या होता है, एक ऐसा स्टेटमेंट जो कैश का फ्लो बताता है। कैश मतलब कैश या कैश इक्विवेलेंट। कैश इक्विवेलेंट मतलब वो सारी सिक्योरिटी जिनका मैच्योरिटी पीरियड नब्बे दिन तक है, which include cash in hand, bank balance, marketable security, current investment. It is prepared as per the accounting standard number three. दो मेथड से Cash Flow Statement बन सकता है, एक होता है डायरेक्ट मेथड, एक होता है इनडायरेक्ट मेथड। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए ध्यान रखना, डायरेक्ट मेथड अपने कोर्स का पार्ट नहीं है, ये तुम हायर लेवल पे पढ़ोगे। Cash Flow Statement दो मेथड से बनता है, first method is direct method, second method is indirect method.
डायरेक्ट मेथड अपने कोर्स का पार्ट नहीं है, अपने को सिर्फ इनडायरेक्ट मेथड से पढ़ना है। क्या होता है इनडायरेक्ट मेथड मैं तुमको आगे समझा रहा हूं। तो अब क्या होता है, cashflowstatement is prepared as per following two method. One is direct method not in syllabus and second is indirect method which is in syllabus. अब कैसे कैश फ्लो बनता है, क्या होता है, तो मैं आपसे एक बहुत सिंपल लॉजिकली पूछता हूं, देखो तुम ध्यान से समझना। मान लो मैंने बोला यह है मिस्टर रमेश या मिस्टर राम, ये मैंने फोटो बना दिया, तुम्हारा फोटो बना दिया, ठीक है। जो बच्चा पढ़ रहा है वीडियो देख के, ये उसके बाल बना दिए मैंने, ये छोटे से कान बना दिए। ये कौन है बच्चों, ये है मिस्टर राम, इसका नाम है राम। अब राम क्या करता है, सुबह घर से निकलता है 10 बजे। बच्चों राम क्या करता है, सुबह घर से निकलता है 10 बजे और अपनी जेब में 5000 रुपए लेके निकल जाता है। राम सुबह घर से निकलता है 10 बजे, सुबह कितने रुपए लेके निकलता है, जेब में 5000 रुपए लेके निकलता है, ठीक है। अब राम जब सुबह 10 बजे घर से निकलता है तो जेब में 5000 रुपए लेके निकलता है घर से। जब रात में आता है मान लो 9 बजे घर पे, तो राम की जेब में होते हैं 7000 रुपीस। मैं दो कंडीशन बोल रहा हूं। जब राम आया तब मान लो उसके 7000 थे, और एक मान लो राम आता है उसके जेब में होते हैं 3000। दो केस है। पहले अपन लोग बात करते हैं, राम सुबह लेके निकला 5000 रुपए और शाम को आया 7000 रुपए लेकर। और एक बात करूंगा, राम सुबह लेकर निकला 5000 रुपए और शाम को आया 3000 रुपए लेकर। अभी मैं पहली बात करता हूं। अब मेरे को एक बात बताओ, राम सुबह निकला था घर से जेब में 5000 रुपए लेकर के, शाम को आया घर पे वापस 7000 रुपए लेकर के। मतलब बताओ राम की जेब में कैश बढ़ा कितना? तो आप बोलोगे सर राम की जेब में कैश कितना बढ़ा, 2000 रुपए कैश बढ़ गया राम की जेब में। राम की जेब में कैश कितना आया, 2000 रुपए कैश राम की जेब में आया। अब आप मेरे को बताओ, अगर राम सुबह 5000 रुपए लेके निकला और शाम होते होते राम की जेब में 7000 रुपये आ गए, तो राम की जेब में 2000 रुपए कैश बढ़ा। अब ये बताओ ये 2000 रुपए कैश बढ़ने का क्या रीजन हो सकता है? What is the reason for increase in cash? आप सोचो मन के अंदर, अपने दिमाग में सोचो राम के कैश बढ़ने का क्या रीजन हो सकता है। 2 मिनट जरूर सोचना तो तुम्हारे माइंड में आएगा। मैं होल्ड कर रहा हूं, सोचो राम की जेब में कैश क्या बढ़ा क्यों होगा। तो अब आपके मन में कुछ ख्याल आ रहे होंगे। एक तो आ रहा है सर कुछ ख्याल नहीं आ रहा है, कोई मतलब नहीं है सर हमको पढ़ने से, बस ये आपके वीडियो देख लें, जो पढ़ा रहे हो पढ़ लें। एक होता है अपना दिमाग चलाओ, दिमाग चलाओगे तुमको आएगा सर राम की जेब में कैश बढ़ने के कुछ कारण हो सकते हैं। हो सकता है राम ने कोई सामान बेचा हो, हो सकता है सर राम को डेटर से पैसा आ गया हो, डेटर को पैसा भी देंगे राम को। हो सकता है राम से किसी ने उधार लिया हो, राम ने किसी से उधार लिया हो सर तभी पैसा आया। हो सकता है राम ने कोई असेट बेच दिया हो सर, कोई असेट सेल कर दिया हो, और कोई रीजन आता है क्या सर? उधार लिया हो, असेट बेचा हो या सेल किया हो, लगभग लगभग रीजन तो यही होता है पैसा आने के। या तो मैंने राम ने कोई सामान बेचा होगा पैसा आया होगा, या डेटर से रिकवरी हो गई होगी तो पैसा आया होगा, या राम ने फंड्स उधार पे लिए होंगे तो पैसा आया होगा, या राम ने कोई असेट को बेच दिया होगा तो पैसा आया होगा। ऑब्वियसली बात है, यही कारण हो सकते हैं। अब मेरे को आप एक बात बताओ, ये सब रीजन मैंने लिखे पैसा आने के। अब मान लो राम सुबह लेके निकला पांच हजार रुपए, शाम को लौटा घर पे तीन हजार रुपए लेकर के, तो कितने रुपए कम हो गए? दो हजार रुपए कम हो गए। तो आप क्या बोलोगे सर का, क्या कारण हो सकता है? तो कारण हो सकता है सर, या तो राम ने कुछ सामान खरीदा हो, परचेस किया हो, या राम ने क्रेडिटर कोई बाकी था उसको पेमेंट कर दिया हो, क्रेडिटर का पैसा चुका दिया हो, या राम ने कोई लाइबिलिटी थी जो उधार लिया था उसको पेमेंट कर दिया है, या राम ने कोई असेट खरीद लिया है सर। ये कुछ कारण हो सकते हैं पैसा कम होने के। आई बात समझ में? तो तुम अगर इन सब रीजन में देखोगे ना तो एक बहुत बेसिक समझना, ये मेरे बिजनेस के रूटीन रीजन है। गुड्स बेचना, डेटर से पैसा आना, गुड्स खरीदना, क्रेडिटर्स को पेमेंट करना है, रूटीन ट्रांजेक्शन है बिजनेस के। जो बिजनेस के रूटीन ट्रांजेक्शन होते हैं ना उसको बोलते हैं ऑपरेशंस। उसको क्या बोलते हैं? ऑपरेशंस। अब पैसा बढ़ने के कारण ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, या कॉम्बिनेशन हो सकता है इन किसी का भी। तो Cash Flow Statement मैं जब भी बनाता हूं तो हमेशा ध्यान रखना बच्चों, Cash Flow Statement जो बनता है वो सबसे पहले जो फर्स्ट एक्टिविटी होती है वो होती है ऑपरेटिंग एक्टिविटी। ऑपरेटिंग मतलब होता है मेरी रूटीन बिजनेस एक्टिविटी, जो मेरी रूटीन बिजनेस का एक्टिविटी है, पैसा आना पैसा जाना, ये सेल करना, डेटर से पैसा आना। तो जो Cash Flow Statement होता है वह कैश के आने का पहला जो कारण होता है वो होता है ऑपरेटिंग, मेरे बिजनेस के रूटीन ट्रांजेक्शन हुए। ठीक है। दूसरा मैंने क्या बताया, हमने पैसा क्या ले लिया होगा, उधार लिया होगा। उधार अगर लेते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हमने पैसा क्या करा, उधार पे लिया तो फाइनेंस कराया हमने। उधार लेना तुम समझते हो ना, फाइनेंस करना, उसको बोलते हैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी। और असेट खरीदना, असेट बेचने को हम लोग बोलते हैं बच्चों इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। तो ध्यान रखना, जब भी अपन Cash Flow Statement बनाते हैं तो Cash Flow Statement accounting standard number three बोलता है दो मेथड के हिसाब से बनता है, डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट मेथड। और अगर मैं बात करता हूं डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट मेथड की, तो इसमें तीन हेड के अंदर Cash Flow Statement बनता है। पहला हेड होता है ऑपरेटिंग एक्टिविटी, दूसरा हेड होता है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी और तीसरा हेड होता है फाइनेंसिंग एक्टिविटी। इन सब एक्टिविटी को जब मैं जोड़ देता हूं तो वो मेरा कैश का फ्लो आ जाता है। वो क्या आता है बच्चों? वो मेरा कैश का फ्लो आता है। मतलब सिंपल सी बात है, अगर मैं इन तीनों एक्टिविटी से कैश का फ्लो निकाल लूं और इसमें ओपनिंग कैश जोड़ दूं तो मेरा किसके बराबर आ जाना चाहिए? क्लोजिंग कैश के बराबर आ जाना चाहिए। तो Cash Flow Statement जो बनता है वो बेसिकली मेजर तीन एक्टिविटी में बनता है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी और फाइनेंसिंग एक्टिविटी। ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग जब हम तीनों एक्टिविटी को क्लब कर देते हैं तो वो हमारा फाइनल कैश का फ्लो आता है और उसमें अगर मैं ओपनिंग कैश जोड़ देता हूं तो मेरे क्लोजिंग कैश के बराबर आ जाना चाहिए। तो remember that cash flow statement is prepared under the three head: operating in cash flow from operating activity, cash flow from investing activity और cash flow from financing activity. इन तीन हेड के अंदर Cash Flow Statement बनेगा, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग। और जब मैं इन तीनों हेड के कैश के फ्लो को जोड़ दूंगा और उसके अंदर ओपनिंग कैश जोड़ दूंगा तो मेरा फिगर किसके बराबर आ जाएगा? क्लोजिंग कैश। तो अभी हमने डिस्कस किया कि Cash Flow Statement बच्चों कितने हेड में बनेगा? तीन हेड में, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग। तीनों हेड के अंदर मैं क्या करूंगा? कैश का इनफ्लो चेक करूंगा और कैश का आउटफ्लो चेक करूंगा। तीनों हेड में कैश का इनफ्लो चेक करूंगा, आउटफ्लो चेक करूंगा और ये होगा मेरा साल भर का कैश मूवमेंट। ओपनिंग कैश अगर मैं इन इनफ्लो आउटफ्लो में जोड़ दूंगा तो किसके बराबर जाना चाहिए? क्लोजिंग कैश के बराबर आना चाहिए। ये एक बेसिक कंसेप्ट है Cash Flow Statement का। अब कैसे Cash Flow Statement बनता है हम लोग आगे वाले के अंदर डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। तो एक बार आप बेसिक नोटिंग कर लो कि Cash Flow Statement, preparation of cash flow statement. Cash Flow Statement is prepared in the following three head: cash flow from operating activity, cash flow from investing activity and cash flow from financing activity, ठीक है ना। अब ये तीनों एक्टिविटी क्या होती है, कैसे तीनों एक्टिविटी का होगा, हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो ये एक बेसिक कंसेप्ट मैंने बताया था इस वीडियो में relating to Cash Flow Statement, ठीक है। चलो तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर। स्टूडेंट अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे नहीं हो तो फटाफट मेरे को मैसेज कर दो, ये मेरा नंबर है व्हाट्सएप नंबर, इस पे मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे ऐड कर दूंगा। आपको सारे update, sample paper, each and everything आपको व्हाट्सएप पे अपडेट रेगुलर मिलेगा, ठीक है। चलो thank you all of you, best of luck.